Pcs Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इंटरनेशनल कोर्ट ने, इंटरनेशनल एक कोर्ट होती है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, उसने पिछले 12-13 साल से केस चल रहा था वोडाफोन का, वोडाफोन और भारत सरकार यानी जो टैक्स डिपार्टमेंट है उसके बीच में केस चल रहा था, उसमें लिया, उस पर एक, एक जजमेंट दिया है और उस जजमेंट जो है वो वोडाफोन के पक्ष में रहा, भारत सरकार के खिलाफ रहा और उस जजमेंट की वजह से भारत सरकार को लगभग साढ़े बाईस हज़ार करोड़ का नुकसान हुआ है। अच्छा, अब ये जो केस हुआ, ये जो केस है ये एग्ज़ाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ये केस स्टार्ट हुआ था पिछले चार पाँच साल से काफ़ी, जब ये नया पैटर्न आया था यूपी, यूपीएससी का दो हज़ार तेरह में, तब, तब भी ये क्वेश्चन पूछा गया था कि ये वोडाफोन का जो केस है ये क्यों इंपॉर्टेंट है, ऐसा क्या हो रहा है इस केस के अंदर जिसको जानना समझना बहुत ज़रूरी है, या जो हमारी इकनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट या बहुत ही एक कहते हैं लैंडमार्क एक केस है ये। तो इस केस को समझेंगे, पूरा डिटेल में समझेंगे। एग्जाम के लिए ये फिर इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये 2020 में इन्होंने जजमेंट दिया है, 2007 से चल रहा था ये केस ये, और 2020 में ये जजमेंट आया है, तो थोड़ा सा कुछ समझना जरूरी है। कुछ और टेक्निकल पॉइंट्स आएंगे उसको भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा क्योंकि इससे जुड़े हुए चीज़ें और भी आएंगी। अब जैसे एक क्वेश्चन ये है कि कई कोशिशों के बाद भी भारत निवेश करने वालों के लिए मनपसंद जगह नहीं बन पाया, वोडाफोन केस से सिद्ध कीजिए। अब ये जो क्वेश्चन है ये, इसको हम लास्ट में जब ये पूरा मैं डिटेल समझा दूंगा उस समय हम देखेंगे कि कैसे कौन-कौन से पॉइंट्स हम ले सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को पूरा ढंग, पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू, UPPCS mains के हिसाब से। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, दोस्तों एक, एक ONLINE COURSE हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। एक नौ महीने कोर्स रहेगा जिसमें बेसिक NCERT से लेकर एडवांस क्लासेस सब चलेंगे, आपको रोज़ VIDEOS, PDF, TESTS मिलेंगे और हफ्ते में दो दिन आपको VIDEO CONFERENCING TEST होगा जिसमें हम आपको चीज़ें डिस्कस करके याद कराने की कोशिश करेंगे। फीस जो है नौ महीने का कोर्स है, PRE + MAINS का फीस एक ही बार पे करनी है, मात्र दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो 8317040152 कॉल कर सकते हैं। अगर कोई और भी डाउट्स हो, आपको कुछ दिक्कतें हों तो भी आप इस नंबर पर कॉल करके अपने प्रॉब्लम पूछ सकते हैं। दोस्तों 2007, मई 2007 में उस समय का जो वक्त था, अगर आप लोग अपना अपना याद करेंगे तो दो तीन जो टेलीकॉम सेक्टर में दो तीन कंपनियां बड़ी पॉपुलर थीं, जिसमें बीएसएनएल बहुत ज़्यादा पॉपुलर थी। सन 2000 के आसपास तो ऐसा था कि बीएसएनएल के जो सिम है वो नहीं, वही नहीं मिल पाते थे और लोग बहुत ही वेटिंग करते थे और बीएसएनएल के डिमांड काफ़ी रहती थी। उसके बाद रिलायंस आया, एयरटेल आया, तो एयरटेल नंबर वन चल रहा था। इसी बीच में हच कंपनी थी वो आई। पहले ये एक एस्सार नाम कंपनी थी, बाद में वो हच हुई और हच जो थी उस समय के हिसाब से देखा जाए तो नंबर टू पे चल रही थी। नंबर वन पे एयरटेल चल रही थी और नंबर टू पे हच थी। अगर आपको थोड़ा सा याद होगा तो इसमें एक हच का कुत्ता भी बड़ा एक ऐड था, बड़ा फेमस कुत्ता, कुत्ते वाला ऐड था।
और जिसने ये कंपनी बड़ी पॉपुलर हो रखी, नंबर टू पे चल रही थी इस समय। उसी बीच में इंग्लैंड की एक कंपनी थी वोडाफोन, उसने सोचा कि मैं इंडिया में इन्वेस्ट करूँगी, लेकिन मैं बिल्कुल स्क्रैचेस से स्टार्ट नहीं करूँगी, मैं खरीदूँगी किसी को, खरीद के ही जो मार्केट है वो मुझे बना बनाया मार्केट है मुझे मिल जाएगा। तो उन्होंने हच को अपने हच असल में सिंगापुर कंपनी थी, हच को उन्होंने अप्रोच किया और हच के जो पूरा जो इंडिया का सेटअप था लगभग 11 बिलियन डॉलर में खरीद लिया। वोडाफोन जो इंग्लैंड कंपनी थी, उन्होंने हच कम, की कंपनी के जो इंडिया के शेयर्स थे वो लगभग 11 बिलियन डॉलर में खरीद लिया। बहुत अच्छी बात थी, इन्वेस्टमेंट काफ़ी था। वोडाफोन काफ़ी एक्साइटेड था क्योंकि इंडिया की जो उस समय की अगर बात करते हैं, 2007 की बात करते हैं, उस समय टेलीकॉम में जो पेनिट्रेशन थी, यानी कि जितने लोगों के पास मोबाइल था वो मात्र मात्र में आई थिंक 25-26% था उस समय। 25-26% मार्केट थी और 75% मार्केट अभी बचती थी। तो चूँकि इन आप उससे इंडिया तो चलो अभी तक बिल्कुल शुरुआत के दौर में था टेलीकॉम में, लेकिन चाइना, अमेरिका ये सब सैचुरेट हो चुके थे, यानी कि यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं था। इंडिया अब एक ऐसी बड़ी मार्केट थी जिसमें बहुत बहुत एक स्कोप था। कई लोग थे जिनको जो अभी फ़ोन लेने वाले थे, जो फर्स्ट टाइम लेंगे, तो इसीलिए वोडाफोन ने इन्वेस्ट किया और 11 बिलियन डॉलर खर्चा किया उन्होंने। अब खर्चा कर दिया, सब कुछ बड़ा बढ़िया चल रहा था। इसी बीच में भारत सरकार जो थी उनको उनकी एंट्री होती है, वो बोलते हैं कि ठीक है भाई, आप अच्छा है आपने खरीद लिया, ग्यारह ग्यारह बिलियन डॉलर में ख़रीदा, इन्वेस्ट कर रहे हो, इंडिया में आ रहे हो, बहुत अच्छा है, लेकिन साहब आपको टैक्स देना पड़ेगा। टैक्स तो देते ही हम लोग, है ना, तो टैक्स देना पड़ेगा। और जो टैक्स है वो आपका आपको पहले डिड्यूस करना पड़ेगा, कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ेगा। कैपिटल गेन टैक्स, क्योंकि चूँकि आपने परचेज़ किया है, आपको जो जो उसमें असल में हचिन हचिसन को ख़रीद लिया था और हचिसन को 11 बिलियन डॉलर में ख़रीदा किया, तो तो जो कैपिटल बनी, जो जो गेन हुआ, जो पैसे का प्रॉफिट हुआ, वो प्रॉफिट में से जो टैक्स है वो देना पड़ेगा। ठीक है, अब कैपिटल गेन टैक्स होता क्या है पहले ये समझ लेते हैं। कैपिटल गेन टैक्स देखिए वो होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास कोई जैसे कि ज़मीन है या शेयर्स के आपके पास बॉन्ड है, ठीक है, और ज़मीन आपने बेची, ज़मीन से आपको पैसे का प्रॉफिट हुआ, जैसे मान लो 11 लाख की 10 लाख की ज़मीन थी, आपने 20 लाख में बेची, 10 लाख का कैपिटल गेन हुआ, मतलब कि आपको प्रॉफिट हुआ। तो इस जो 10 लाख है इस पर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। इसी तरह से हचिसन में भी, हचिसन वाले केस में भी 11 बिलियन डॉलर था, तो सरकार ने बोला कि भाई ये लगभग 7,990 करोड़ रुपया आपको as a capital tax gain आपको पे करना पड़ेगा, वो भी हचिसन के जो आप पे कर रहे हो उसके साथ जोड़ के, मतलब पहले आप पे करो उसके बाद खरीदो, पहले आप टैक्स दो उसके बाद खरीदो। तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है भैया ये कैपिटल गेन टैक्स क्या होता है, तो मैंने बताया कैपिटल टैक्स गेन जो होता है वो आपको एक कैपिटल आ रही है, मतलब आप कुछ आपने कोई इन्वेस्ट किया, शेयर्स लिए, उससे प्रॉफिट हुआ, तो उसमें से कुछ पोर्शन आपको सरकार को देना पड़ता है। ठीक है, ये PRE वाला हिस्सा आप किया। अच्छा, अब इसी बीच में हुआ क्या था असल में, वोडाफोन ने जब हचिसन को खरीदना चाहता था तो उन्होंने नीदरलैंड, जिसे हम हॉलैंड भी कहते हैं, नीदरलैंड की कंपनी को उन्होंने बोला कि आप हमारी तरफ से ये पूरे डील करो, फाइनल करोगे, पेपर वर्क हो गया, जो भी प्रोसीजर होता है लीगल वगैरह होता है, वो सब आप देखोगे, ठीक है। तो लगभग उसमें भी उनको, उस कंपनी को इन्वॉल्वमेंट इस कंपनी का रहा था इसके अंदर, ठीक है। अच्छा, अब सरकार मांग रही है लगभग आठ हज़ार करोड़ रुपया। जो वोडाफोन है वो कह रहा भाई हम तो देंगे नहीं, ये टैक्स तो हम दे सकते ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक टैक्स में कुछ प्रॉब्लम था, क्योंकि ये इंटरनेशनल लेवल पे ये इन्वेस्टमेंट हो रहा था, ठीक है। अब इंटरनेशनल लेवल पे क्या था, क्योंकि देखिए मैं अभी इसमें समझेंगे इस बात को कि अच्छा, इसी बीच में 2012 के आसपास की बात करते हैं, ठीक है। अभी वो सरकार ने टैक्स मांगा और वोडाफोन ने मना कर दिया, कोर्ट में चले गए। इसी बीच में सरकार ने बोला कि हम एक काम करते हैं कि चूंकि चूंकि जो बायर है और जो सेलर है ये दोनों आउटसाइड ऑफ इंडिया है, मतलब कि जो मैं जैसे मैंने कहा हचिसन जो कंपनी थी वो सिंगापुर की थी और वोडाफोन जो थी वो वो लंदन की थी, दोनों कंपनीज बाहर की हैं, तो इनको कैपिटल टैक्स देना पड़ेगा। और अगर हमारे के हमारे प्रावधान करने पड़ेंगे, अगर हमें लॉ में कानून प्रावधान करने पड़ेंगे, तो हम एक फाइनेंस बिल लाकर फाइनेंस बिल लाकर हम इसमें अपने कानून के अंदर प्रावधान बना देंगे, ठीक है, और वो रेट्रोस्पेक्टिव होगा। रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है कि मतलब जब कानून लाया जाएगा तो उस कानून, अगर रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब है कि पिछले पिछले टाइम को भी कवर कर लेगा। जैसे मान लीजिए कि अक्टूबर 2020 में लाया गया कानून और रेट्रोस्पेक्टिव हुआ, तो मतलब कि अगर वो चाहो तो वो 2010 का भी कवर कर लेगा। तो प्रणब मुखर्जी उस समय फाइनेंस मिनिस्टर थे, उनको लगा कि यार ये चूँकि सेलर और बायर दोनों के दोनों जो हैं वो आउटसाइड ऑफ इंडिया हैं, ठीक है, तो हमें यहाँ से प्रॉफिट, क्योंकि जो पैसा जाएगा या आएगा वो इंडिया से बाहर चला जाएगा। आप हमारी हमारे लोगों को यूज़ कर रहे हो, हमारे रिसोर्सेज को यूज़ कर रहे हो, और जो पैसा जा भी रहा है, मतलब कि वोडाफोन से जा रहा है और हचिसन को जा रहा है, वो सिंगापुर की है, एक, एक लंदन की कंपनी है, तो कोई फ़ायदा तो इंडिया को हो नहीं रहा है। तो इंडिया को फ़ायदा होने के लिए आपको टैक्स देना पड़ेगा और हमारे उसमें हम रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स टैक्स करेंगे, यानी यानी कि अपने हम प्रावधान में रेट्रोस्पेक्टिव ला देंगे जिससे कि कोई दिक्कत ना हो। एक फाइनेंस बिल लेकर आएंगे। अब का सवाल आता है फाइनेंस बिल और मनी बिल के बारे भाई जो जैसे कि देखिए जो लीगल मैटर्स होते हैं, पैसे वैसे के मैटर होते हैं, ठीक है, वो सब में फाइनेंस बिल लगता है। उसे फाइनेंस बिल के जो भी जो भी कानून या जैसे कि आप संसद में जो भी विधेयक जाता है, बिल जाता है, उसमें अगर पैसे की बात होगी, कुछ मैटर पैसे से लेना देना कुछ करना होगा, तो उस विधेयक को हम फाइनेंस बिल कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये रेट्रोस्पेक्टिव हो गया, इसमें वोडाफोन तो चलो आएगा ही आएगा, बाकी और कंपनीज भी आएंगी जो कम अभी तक की इस दायरे से बाहर थी, उनका भी आएगा। तो एक तरह से एक कहते हैं जो कंपनी इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट कर रही थी, इन्वेस्ट कर चुकी थी और जिनके प्लान बड़े थे, अब उनको लगा था ये तो धोखा है हमारे साथ, आपने पहले तो हमें बताया नहीं, अब जाके दोबारा जाके आप टैक्स लगा दे रहे हो पीछे से आके, ठीक है, ये तो गलत है। तो इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद हुआ, काफ़ी कंपनीज, मतलब हालत ये थी कि अगर वोडाफोन की बात करते हैं तो वोडाफोन इस इस पूरे विवाद में वोडाफोन ने अपने कहते हैं कि शेयर्स इस तरह से मर्ज किए आइडिया के साथ और खुद चली गई बाहर। इस समय वोडाफोन खुद कंपनी नहीं, वोडाफोन आइडिया एक अलग कंपनी अपनी है इसके अंदर, और वोडाफोन के जो प्लान था एक्सपेंशन करने का वो भी उन्होंने ख़त्म कर दिया। इसी तरह से और कंपनीज भी थी, उन्होंने कहा कि चूंकि आपने जो वोडाफोन से आपने प्रॉमिस किया था वो नहीं करके रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लगा रहे हो तो हम भी नहीं करेंगे, आप, आप हमारे साथ भी कुछ भी कर सकते हो। तो ये काफ़ी रहा। खैर वोडाफोन ने 2012 में जब प्रणब मुखर्जी ने ये चीज़ बोली तो उन्होंने उन्होंने बोला कि ऐसा है कि एक बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी होती है, उसकी याद दिलाई, B I T, bilateral investment treaty, जो इंडिया ने लगभग 40 कंट्रीज़ के साथ, 47 कंट्रीज़ के साथ उन्होंने टाई अप किया हुआ था। और उसमें क्या था कि अगर मान लीजिए कि अगर कोई विवाद होगा तो उसके लिए हमें कोर्ट में जा सकते हैं, ठीक है। अगर दो कम दो कंट्रीज़ की कंपनीज़ के बीच में अगर विवाद होगा, जैसे कि वोडाफोन इंग्लैंड की कंपनी है, इंडिया इंडिया में काम करना चाहिए, तो अगर विवाद होगा तो एक आर्बिट्रेशन यानी कि कोर्ट होगा, इंटरनेशनल कोर्ट होगा, हम वहाँ जा सकते हैं। तो ये चीज़ अब कोर्ट में घुस मतलब आने का हो गया पूरा बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी के माध्यम से, ठीक है। अच्छा, इसी बीच में जो इंटरेस्ट था मतलब आठ हज़ार करोड़ के ऊपर जो सात हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ का था, उस पर लगते लगते दो हज़ार सात से लेकर दो हज़ार तेरह आते आते अब जो डिपार्टमेंट है, टैक्स डिपार्टमेंट, वो कहने लगा भैया वो सात हज़ार नौ सौ नब्बे भूल जाइए, अब तो चौदह हज़ार दो सौ करोड़ का आपको पे करना है, क्योंकि इस इस पर इंटरेस्ट लग चुका है, ठीक है। अच्छा, इसी बीच में जो कैबिनेट थी दो हज़ार तेरह दो हज़ार तेरह की बात कर रहे हैं, उस समय आपका यूपीए गवर्नमेंट थी, मनमोहन सिंह जी इसमें प्रधानमंत्री थे, और उनकी जो कैबिनेट थी उन्होंने भी एक एक बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की कि ऐसा करते हैं, कैबिनेट ने कहा कि ऐसा कोई एक एक सेटलमेंट करते हैं डिस्प्यूट जिससे कि मामला सुलझ जाए, लेकिन वो जो सुलझ नहीं रहा था क्योंकि मैटर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत कर रहा था वो, क्योंकि लगभग चौदह हज़ार करोड़ का डिमांड की थी टैक्स डिपार्टमेंट की, जो सात हज़ार नौ सौ नब्बे का था वो बढ़ के चौदह हज़ार दो सौ करोड़ की हो चुकी थी। अच्छा, इसी बीच में वोडाफोन ने बीआईटी जो हुआ था बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी, उसमें जो प्रावधान है कि आप केस कर सकते हो, तो भाई वो सरकार के खिलाफ उन्होंने केस कर दिया, चैलेंज में कोर्ट में उन्होंने केस कर दिया, ठीक है। चलिए, उस बार उसके बाद 2014 में मोदी जी आए। मोदी जी आए तो लोगों को लगा कि नहीं अब इन्वेस्टमेंट काफ़ी बढ़ेगा, क्योंकि उन्होंने गुजरात मॉडल को काफ़ी ज़्यादा उन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रपोज किया था, काफ़ी ज़्यादा उन्होंने किया था, और एक उनकी इमेज थी कि प्रो बिजनेसमैन की इमेज रही है उनकी, ठीक है। जुलाई 2014 में जेटली जी आते हैं और जेटली जी कहते हैं कि ठीक है भाई देखो अब एक काम करते हैं, अब हम रेट्रोस्पेक्टिव नहीं करेंगे, लेकिन अब से जो होगा ना उसको हम काउंट कर लेते हैं, मैं 2012 से काउंट कर लेते हैं और रेट्रोस्पेक्टिव नहीं करेंगे। तो ये थोड़ा सा उन्होंने एक बीच का रास्ता निकालने की और कहा कि जितने भी ये विवाद हैं उसमें से उस इन विवादों को भी एक ढंग से थोड़ा सा एक लॉजिकल एक तरीके से हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ऐसा ना हो कि सरकार कुछ कह रही है, वोडाफोन कुछ कह रहा है, तो बीच का रास्ता निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन रेट्रोस्पेक्टिव नहीं करेंगे, यानी कि पीछे वाला जो ऐसा नहीं करेंगे, जो आज के बाद से होगा उसको हम काउंट कर लेंगे, ठीक है। इसी बीच जो टैक्स डिपार्टमेंट था वो अपना काम कर रहा था, उनका मीटर चल रहा था, और जो चौदह हज़ार दो सौ करोड़ का जो था वो फरवरी 2016 में आते आते बाईस हज़ार एक सौ करोड़ का उनका बिल बन गया। बाईस हज़ार एक सौ करोड़ का, सात हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ का बिल था, वो अब हो गया बाईस हज़ार एक सौ एक सौ करोड़ का एक बिल बन गया। इसी बीच में इसी बीच में जुलाई 2017 में वोडाफोन ने एक दोबारा केस डालते हैं और इसी बीच में इन, इन भारत सरकार के खिलाफ एक केस और किया, आर्बिट्रेशन ने एक दूसरा केस किया, जिसका फैसला दो हज़ार सत्रह में किया था, जिसका फैसला सितंबर 2020 में आया, मतलब अभी फिलहाल दो दिन पहले आया। और उसमें जो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन होता है, ठीक है, ये नीदरलैंड हेग में है। एक होता है international court of justice ICJ, वो भी हेग में है, ठीक है। और परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, असल में परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन मतलब कि कभी दो कंपनीज के बीच में इकोनॉमिक रूप में कुछ विवाद हो जाए, ठीक है, जैसे अभी वोडाफोन और सरकार के बीच में विवाद हुआ, तो ऐसे विवादों को परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन यहाँ पर सुनवाई हो सकती है। जहाँ पर सुनवाई हुई, कोर्ट ने कहा कि भाई देखो ऐसा भारत सरकार, जो आप डिमांड कर रहे हो वोडाफोन से पैसों की, ये जो आप एक ट्रीटी करते हो और जो गारंटी देते हो कंपनीज़ को, जैसे जो ट्रीटी तो क्या दो देशों के बीच में होती है। अब इंडिया ने जाके इंग्लैंड में ट्रीटी कर ली और बोला कि आप ही कंपनीज आएगी तो हम उनको पूरी गारंटी देते हैं, तो जो आपने गारंटी दी उसके खिलाफ है गया है ये, क्योंकि पहले तो आपने गारंटी दी कि हम टैक्स नहीं लगाएंगे, लेकिन बाद में आके आप टैक्स लगा रहे हो, तो ये चीज़ थोड़ा गलत। आपको जो करना था पहले प्रावधान करते, पहले टैक्स अपने जो टैक्स स्ट्रक्चर को थोड़ा मजबूत करते, लेकिन जो अब कर रहे हो ये बिल्कुल गलत है और आपकी मांग को बिल्कुल खारिज किया जाता है। तो जो सरकार ने, जो सरकार को उम्मीद थी बाईस हज़ार करोड़ रुपए आने की, खासकर इस महंगाई में जब बिल्कुल सरकार के पास पैसा नहीं है, तो वो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने बिल्कुल इस उनकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया, पानी फेर दिया। बाईस हज़ार करोड़ तो गए, वोडाफोन भी जा चुकी है, ठीक है। साथ में जो इतना ज़्यादा विवाद हुआ तो जो बाकी कंपनीज थी वो भी बैकफुट पे आई, अब वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक बहुत पॉजिटिव होकर नहीं देख रही हैं। और इंडिया जो चाइना के बाद, चाइना में जो कोरोना वायरस का विवाद हुआ, चाइना की जो इमेज बनी, उसके बाद सोच रहा था कि हम एक चाइना को रिप्लेस कर देंगे और हमारा जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर नंबर वन बनेगा और बाकी कंपनीज हमारे यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगी, तो एक तरह का धक्का लगा, क्योंकि इमेज ख़राब हो जाती है आपकी। कंपनीज डरती हैं कि आप ऐसा तो नहीं कि यार आप फिर से हम अभी कुछ कह रहे हो, अगली सरकार आएगी कुछ और कह देगी, क्योंकि आपके जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, पॉलिटिकल जो सोच है, चाहे बीजेपी हो कांग्रेस हो, वो एक नहीं है, अलग अलग है, तो एक इमेज ख़राब होती है इस चीज़ का लेकर। फिलहाल ये तो केस का बता दिया मैंने आपको, लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा था शुरू में कि भाई क्वेश्चन मैंने बोला रहा था कि कई कोशिशों के बाद भी भारत निवेश करने वालों के लिए मनपसंद जगह नहीं बन पाया है और वोडाफोन के केस से सिद्ध कीजिए। तो आप पहले तो करेंगे भाई जो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स है, भाई ये क्या चीज़ होती है रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स, ये तो बहुत ही गलत है ना। अच्छा, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का देखिए क्या होता है कि ये सिर्फ इकोनॉमिक जो टैक्स है वही हो सकता है। मतलब कि आप, आपने हेलमेट नहीं पहनी आज, ठीक है, क्योंकि आज कानून नहीं था, लेकिन 10 दिन बाद कानून बन जाता है, तो चूंकि आपने 10 दिन पहले टैक्स आपने हेलमेट नहीं पहनी थी तो उसका फ़ाइन वो हो सकता है, मतलब वो ले सकते हैं, लेकिन ये क्रिमिनल में नहीं हो सकता, क्राइम में नहीं हो सकता, अपराध में नहीं। इस रेट्रोस्पेक्टिव जो केसेस हैं वो अपराध में नहीं होंगे, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है कि भाई किसी कंपनी को कुछ पुराना जैसे वोडाफोन केस था तो ये हो सकता है। तो ये बहुत इसकी इमेज बहुत ख़राब बनती है क्योंकि कंपनी अपनी कुछ प्लानिंग करके आती है, कुछ कैलकुलेशन करके आती है और पता लगता है कि आपने टैक्स बढ़ा दिया, ठीक है। फिर दूसरा आपका कि कोई स्टेबल टैक्स स्ट्रक्चर नहीं है, आप कभी कुछ कह रहे हो, कभी कुछ कह रहे हो, कभी रेट्रो बोल रहे हो, कभी कुछ कह रहे हो, तो एक स्टेबल टैक्स स्ट्रक्चर नहीं है, तो कंपनीज को अपनी कैलकुलेशन करने में दिक्कत आती है। फिर आप जो गारंटी इंटरनेशनल जो इन्वेस्टमेंट को दे रहे हो, आप वो गारंटी से आप पीछे हट रहे हो। आपने कुछ कहा, आपने तो भाई सरकार से बोला मोदी जी का इंग्लैंड वहाँ पे जाके बातें करके आ रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें करके आ रहे हैं, और लेकिन जो कंपनीज आ रही हैं तो जो प्रोटेक्शन देना चाहिए, जो गारंटी देना चाहिए, वो नहीं दे रहे हो आप। तो ये इसकी एक बड़ी गलत, गलत इमेज बनती है। दूसरा बात, इस तरह के जो बैटल्स होते हैं ना, लीगल बैटल्स, ये देश की इमेज ख़राब करते हैं, क्योंकि बाकी दुनिया देख रही होती है कि भाई यहाँ पे हो क्या रहा है। अब यहाँ पे आप तो ये सब तमाशा होगा तो फिर बाकी कंपनीज कैसे आएंगी यहाँ पर, और जब उनका इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा तो फिर जॉब्स कैसे क्रिएट होंगी, ठीक है, जॉब्स क्रिएट नहीं होंगी, नौकरियाँ नहीं आएगी, तो जो प्रॉस्पेरिटी है वो कैसे आएगी फिर। तो सरकार को देखना चाहिए कि भाई कोई इलीगल ना हो कुछ, सरकार का जो हक है टैक्स का वो तो उनको मिलना ही चाहिए। प्रणब मुखर्जी का कहना था कि दोनों भाई जो दोनों कंपनीज इंडिया से बाहर की हैं, लेकिन जो इंडिया का रिसोर्सेज यूज़ कर रही है ना, क-, लोग इंडिया के हैं, इंडिया की ज़मीन पे है, एक कंपनी इंग्लैंड की है, दूसरी कंपनी सिंगापुर की है, हमें क्या मिला, आपने हमारे हमें इस्तेमाल कर लिया, हमें क्या मिला, तो टैक्स देना चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं ये चीज़ अगर पहले से होती, ये पहले से आपके लीगल स्ट्रक्चर में होता तो शायद ये कंपनीज को पहले से पता होता तो इस बात को बेहतर तरीके से हैंडल करते, लेकिन चूंकि आपने पहले नहीं किया, बाद में आके अपनी बातें कर रहे हो, तो ये चीज़ गलत है। तो ये सब चीज़ें बहुत जो इम्पैक्ट डालती है इकोनॉमी के ऊपर, और चूंकि इकोनॉमी पे इम्पैक्ट डाल रहे हैं तो आपके UPPCS, UPSC के क्वेश्चंस के ऊपर जरूर इम्पैक्ट डालेंगे। एक आधा सवाल जैसे मैंने कहा कि एग्रीकल्चर बिल हो गया, चाहे रेट्रोस्पेक्टिव वाला टैक्स हो गया, कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।